हरे कृष्णा, राधे राधे सभी भावी शिक्षकों को मेरा राधे राधे, हरे कृष्णा। और जैसा कि मैंने आप सबसे कहा था कि मैं आज आपके सामने एक बहुत ही शानदार रणनीति लेकर आने वाली थी, वही रणनीति आज आपके सामने है। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. यदि पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ से जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर RPSC first grade से जितने भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही शानदार तैयारी करवाई जा रही है। हिंदी साहित्य का इतिहास इस श्रृंखला में पूरा हो चुका है, छियालीस पार्ट में हुआ है और जितना मैंने कराया है उसका पूरा का पूरा जो पीडीएफ है वो मैंने निःशुल्क टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दी है, एक भी पैसा उसका नहीं है। आप यहाँ मुझसे जुड़ जाइए और इसके बाद टेलीग्राम चैनल से जुड़कर और वहाँ से हिंदी साहित्य के इतिहास के वो नोट्स प्राप्त करिए जिन नोट्स को पढ़कर मैंने RPSC हिंदी में व्याख्याता की एक सीट ली है। और साथ ही साथ अभी उसमें काव्यशास्त्र चल रहा है और एमए के आपके जो दस सिद्धांत है वो चल रहे हैं, वो पूरे हो चुके हैं और मैंने सारी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दी है। और साथ ही आज जो आपको स्क्रीन पर ये दिख रहा है तो ये वो समय सारणी है जो मैंने व्याख्याता बनने के लिए अपनाई थी और उसी समय सारणी को मैंने मॉडिफाई किया है, क्योंकि पहले जो किताबें थी ग्यारहवीं बारहवीं की वो कुछ अलग थी और अभी जो आपके पाठ्यक्रम में एनसीईआरटी की किताबें हैं वो अलग है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये कन्फ्यूज़न है कि मैडम पहले मंदाकिनी और ये सारी किताबें चलती थी, तो ये सारी किताबें तो RBSC की थी, अभी एनसीईआरटी की चली है। तो बिल्कुल अभी जो किताबें हमारे सरकारी स्कूल्स में चल रही है, इस साल जो चेंज हुई है, उन्हीं किताबों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये पूरा एक टाइम टेबल बनाया है। यदि आप मेरे इस टाइम टेबल को फॉलो करते हैं तो तीन मई से लेकर तीस मई तक का ये टाइम टेबल है। आप दो बार हिंदी का कोर्स कर जाएंगे यदि आप इसके अनुसार चलते हैं। मैंने पर डे का तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे करके मैंने पर डे का हिंदी के विद्यार्थियों के लिए एक बहुत ही गजब की समय सारणी बनाई है। आप उस समय सारणी को फॉलो करके और हिंदी का कोर्स दो बार कर सकते हैं, बहुत आराम से कर सकते हैं। सारा मैटर टेबल पे इकट्ठा कर लिया होगा, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में ही कह दिया था कि सारा मैटर अपनी टेबल पे इकट्ठा कर लीजिए। मार्केट से जो लाना है वो लेके आ जाइए। मार्केट से क्या-क्या लाना है वो भी मैं मेरे पिछले वीडियो में जहाँ मैंने वक्रोक्ति सिद्धांत पढ़ाया था वहाँ पर मैं बता चुकी हूँ कि बाज़ार से आपको क्या-क्या लाने की ज़रूरत है हिंदी सब्जेक्ट के लिए first grade को अगर क्लियर करना है। और भी RPSC first grade Hindi से यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, किस प्रकार से पढ़ना है, तो मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट को जाकर खोलिए। मैंने सब कुछ पाठ्यक्रम से लेकर पुराने आए हुए पेपर से लेकर और कितने प्रश्न कहाँ से आएंगे ये सब कुछ मैंने अपने चैनल पे बता रखा है। जो बच्चे मुझसे, जो विद्यार्थी मुझसे शुरू से जुड़े हैं उनको तो पता ही है। यदि आप पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कीजिए।
कितने प्रश्न कहाँ से आएंगे, कितने नंबर के आएंगे, कैसे प्रश्न पूछा जाएगा, प्रकृति क्या होगी, सब कुछ मेरे चैनल पे बताया हुआ है। और आज मैं आपके लिए रणनीति लेकर आई हूँ, जो सारे विद्यार्थी मुझसे जुड़े हैं उन्हीं के लिए ये रणनीति है। तो देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ लिखा है तीन पाँच दो हज़ार बाईस, यानी तीन मई से आपको ये शेड्यूल स्टार्ट कर देना है। तीन मई से आप ये शेड्यूल स्टार्ट कर देंगे और तीस मई तक आप कंटिन्यू चलेंगे और सारा मैटर आपकी टेबल पे आपने इकट्ठा कर लिया है। पुराने सालों के आए हुए पेपर, आपका पाठ्यक्रम, जो जो भी किताबें मैंने बताई है वो आपने कर ली होगी। अब देखिए तीन तारीख को आपको क्या पढ़ना है, मैं आपको तीन तारीख का पैटर्न समझा देती हूँ, आगे आप खुद समझ जाएंगे। आदिकाल हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की पद्धतियों से लेकर अन्य प्रमुख साहित्य इतिहास ग्रंथ और उनके लेखक, कविता तोतला रजिस्टर पेज नंबर एक से तेईस। अब जो स्टूडेंट मुझसे जुड़े हैं उनको तो पता ही है कि मैंने ये क्या लिखा है। जी हाँ, मैंने जिन नोट्स से पढ़कर व्याख्याता की ये सीट ली थी उन्हीं नोट्स को मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पे पढ़ाया है और यहाँ पढ़ाने के बाद उनकी जो पीडीएफ है वो मैंने मेरे telegram chenel पे पोस्ट की, जो स्टूडेंट्स ने अपने हाथों से उतारी, नहीं तो उन्होंने प्रिंट आउट भी निकलवाए। तो यदि आप पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो आपको शायद दिक्कत आएगी, समझ नहीं आएगा। telegram chenel से जुड़ जाइए, वहाँ पर सारी पीडीएफ पड़ी है। और ये जो पेज नंबर मैं यहाँ बोल रही हूँ ये सारे के सारे मेरे रजिस्टर के पेज नंबर है जो मैंने ऐसे के ऐसे स्टूडेंट्स को भेजे हैं और निःशुल्क भेजा है, कोई भी चार्ज नहीं है। मेरे दो रजिस्टर हैं, एक रजिस्टर में पूरा भेज चुकी हूँ, एक रजिस्टर आधा हो चुका है और उसके अब केवल काव्यशास्त्र के छंद, अलंकार, रस और एक जन संचार बाकी है, वो भी मैं बहुत जल्दी करवा दूंगी। बाकी मैं सब कुछ जितना मैंने पढ़ा था वो पूरा भेज चुकी हूँ। तो मैं फिर से समझा देती हूँ आपको। आपको आदिकाल पढ़ना है मेरे रजिस्टर में, रजिस्टर मेरा है पर आपने उतार लिया है तो आपके रजिस्टर में आप देख सकते हैं कितना क्या है। ये मेरे रजिस्टर के पेज नंबर है एक से तेईस, ठीक है। हो सकता है आपके रजिस्टर में ये पच्चीस तक चला गया हो, अट्ठाईस तक चला गया हो, लिखने की सबकी अलग अलग है। तो पीडीएफ में जाकर अगर आपको फिर भी कंफ्यूजन है, इसीलिए मैंने यहाँ डिटेल से ये लिख दिया। तो आप क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले आपको तीन तारीख को आदिकाल के अंदर क्या पढ़ना है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की पद्धतियाँ, जो कि पेज नंबर एक पे है, और उसके बाद प्रमुख साहित्य इतिहास ग्रंथ और उनके लेखक, ये आपको वहाँ तक पढ़ना है जो कि मेरे रजिस्टर के पेज नंबर में एक से तेईस है। और आप अपने रजिस्टर के पेज नंबर में जहाँ तक भी ये टॉपिक आ रहा है उसको पूरा कर लीजिए, ठीक है।
अब यहाँ मैंने अगला लिया है, आपको कक्षा ग्यारह की वितान पढ़नी है। क्या पढ़नी है आपको? सबसे पहले कक्षा ग्यारह की वितान पुस्तक लेनी है आपको। इस वितान पुस्तक में पहला पाठ है भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर, राजस्थान की रजत बूंदे, आलो अंधारी तीसरा, भारतीय कलाएँ चौथा, लेखकों के बारे में पांचवा। यानी पांच पार्ट आपको इस वितान के ये पांच करने हैं और उसके बाद आपको पढ़ना है एक टॉपिक शब्द शक्ति। ये आपको पढ़ना है शब्द शक्ति, जो कि आपके काव्यशास्त्र का हिस्सा है। तो आप समझ गए होंगे तीन तारीख को आपको हिंदी में क्या क्या करना है। तीन तारीख को आदिकाल करना है, कितना करना है, इतिहास लेखन की पद्धतियों से लेकर प्रमुख साहित्य इतिहास ग्रंथ। मेरे रजिस्टर के पेज नंबर एक से तेईस है, वो पीडीएफ पड़ी है टेलीग्राम चैनल पे, और जो स्टूडेंट्स इनको उतार चुके हैं उनके पेज नंबर अलग हो सकते हैं, तो आप ये टॉपिक्स ढूंढ सकते हैं। पांच पार्ट आपको वितान के करने हैं और एक टॉपिक आपको काव्यशास्त्र का करना है। ये आपके तीन तारीख का टारगेट है हिंदी का। जीके में क्या करना है वो आप अपने हिसाब से देखिए, क्योंकि आपको अब हिंदी और जीके को साथ लेके ही चलना है। कोई भी स्टूडेंट अब ये ना सोचे कि पहले मैं हिंदी कर लूँ फिर जीके करूँगा। नवंबर में आपका पेपर है first grade का, आपको इसके साथ साथ जीके भी करना है। अब वो आप बना लीजिए, और वो भी आपसे नहीं बनता है तो आप मुझे कहिए, मैं जीके का भी आपको इसके साथ ही बना के भेज दूँगी इसी डेट में कि तीन तारीख को आपको जीके में क्या पढ़ना है, वो फॉर्मेट भी मैं बना के भेज दूँगी। पर पहले आप तीन तारीख को इसको अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद आपके पास कितना समय बच रहा है, अब कितने घंटे बच रहे हैं, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि हाँ मैडम मैंने ये पूरा कर लिया, ये चार घंटे में हो गया कि पाँच घंटे में हो गया हिंदी का, अब मेरे पास इतना समय शेष है, तो मैं आपको first grade के फर्स्ट पेपर का पूरे समय सारणी तीस तारीख तक की बना के दे दूँगी। ठीक है, अगला देखिए ऐसे ही है। अब चार तारीख को आपको क्या पढ़ना है, चार तारीख को आपको हमने पहले क्या पढ़ा, यहाँ तक पढ़ लिया, यहाँ तक आपका हो गया पेज नंबर एक से तेईस तक। चार तारीख को हिंदी साहित्य का काल विभाजन और नामकरण, ये कहाँ से शुरू होगा, ये पेज नंबर चौबीस से शुरू होगा। मेरे रजिस्टर की बात कर रही हूँ मैं, कंफ्यूज मत होना, मैं मेरे रजिस्टर की बात कर रही हूँ जो मैंने आपको यूट्यूब पे पढ़ाया है। अगर आपको टेलीग्राम चैनल नहीं मिल रहा है तो टेलीग्राम चैनल का नाम है हिंदी के रंग कविता तोतला के संग, हिंदी में ही टाइप करिएगा मिल जाएगा, नहीं तो मेरे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से ज्वाइन कीजिए। फिर भी नहीं ज्वाइन नहीं हो पाता है तो यूट्यूब चैनल जाके ढूंढिए, वहाँ पर पेज नंबर से लेके पढ़ाया गया है। ठीक है, तो हिंदी साहित्य का काल विभाजन नामकरण 24 पेज नंबर पे है, और इसके बाद लास्ट में अपभ्रंश के महत्वपूर्ण कथन, यहाँ तक पढ़ना है। ये मेरे रजिस्टर है कविता तोतला, पेज नंबर है 24 से लेकर 45 तक। समझ में आ गया? ये तो हिंदी साहित्य का इतिहास। और अब आ जाओ आप कक्षा 11 के अंतराल। वितान हमारी पुस्तक पूरी हो गई, अब हम पढ़ेंगे हमारी कक्षा 11 की अंतराल को।
अंडे के छिलके, हुसैन की कहानी अपनी जुबानी, बड़ौदा का बोर्डिंग स्कूल, रानीपुर बाजार, आवारा मसीहा। पांच पाठ आपकी अंतराल के और काव्य शास्त्र का टॉपिक अलंकार, ये मैंने करवाया नहीं है, ठीक है। जब तक मैं ये टॉपिक नहीं करवा देती, आप नरोत्तम दास स्वामी की अलंकार पारिजात से इसको कर लीजिएगा। मैं पहले ही जो विद्यार्थी मुझसे जुड़े हैं उनको पता है कि मैं ये सारी किताबों के नाम मेरे चैनल पे बता चुकी हूँ सारा, कि नरोत्तम दास स्वामी की बुक है अलंकार पारिजात, उसमें से उसके बाद मैं तो करवा ही दूंगी आपको। तो चार तारीख को आपका अलंकार है तो और तीन तारीख को आपकी शब्द शक्ति यानी कल। तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं बिल्कुल इसके साथ आपको चल सकूँ, बता सकूँ, ठीक है। वैसे मेरा वीडियो आ जाएगा, नहीं भी आए तो आपको उस बुक में से पढ़ना है। अगला देखिए, पाँच तारीख को आपको पढ़ना है आदिकालीन साहित्य का वर्गीकरण से लेकर आदिकाल के हिंदी साहित्य को देन, और कविता तोतला रजिस्टर के पेज नंबर है फोर्टी सिक्स से एटी फोर। अब हम आ जाते हैं कक्षा, हमारी दो किताबें हो गई वितान और अंतराल। अब अंतरा से पढ़ते हैं। प्रेमचंद अमरकांत का भोजन, हरिशंकर परसाई, टॉर्च बेचने वाले रांगेय राघव, गूंगे, सुधा अरोड़ा, ज्योतिबा फूले, और हमारा टॉपिक है छंद। ये आपको इसमें से पढ़ना है। ये पाँच तारीख को ये टारगेट करना है। समझ आ गया होगा। ये देखिए, ये छः तारीख का टारगेट है, आगे ये सात तारीख का टारगेट है, ये आठ तारीख का टारगेट है, नौ तारीख, ये दस तारीख, ग्यारह मई, ये बारह मई, तेरह मई, चौदह मई, पंद्रह मई, सोलह मई, सत्रह मई, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, ये पच्चीस यहाँ लिखा है और इसके टॉपिक्स यहाँ हैं, ठीक है। ये आपका रिवीजन हो गया। देखो आपका एक बार का जो कोर्स है ना वो कहाँ तक हो रहा है मैं आपको बताती हूँ। एक बार का जो आपका कोर्स है वो यहाँ तक कंप्लीट है आपका। एक बार का जो आपका कोर्स है वो आपका सोलह तारीख तक ही कंप्लीट हो रहा है। हिंदी साहित्य के इतिहास की बात कर रही हूँ मैं। सत्रह से तो हिंदी साहित्य का इतिहास वापस स्टार्ट है, ये दौरान देखो सत्रह से तो हिंदी साहित्य का इतिहास फिर से स्टार्ट है आपका, ठीक है। अब आगे देखिए, इस तरीके से मैंने ये तीस तारीख तक का कि आपकी समय सारणी बना दी, जिसमें आपका first grade RPSC का हिंदी का पूरा सिलेबस कवर किया है, चाहे व्याकरण हो, जनसंचार हो, काव्यशास्त्र हो, एमए का पार्ट हो, या आपकी किताबें हो, या आपका हिंदी साहित्य का इतिहास हो। कमेंट सेक्शन में बताइएगा समय सारणी कैसी लगी, और आपको जीके की भी चाहिए तो पहले एक दिन फॉलो कीजिए। जो टॉपिक मेरे रजिस्टर में है वो आपको मिल चुके हैं लगभग, केवल काव्यशास्त्र और जनसंचार बाकी जो मैं करवा दूंगी। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और कौन-कौन इसे फॉलो करेगा, ईमानदारी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि हम इसे फॉलो करेंगे। यदि आप करते हैं तो आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता है। और बहुत बहुत सभी को शुभकामनाएं मेरी ओर से। तैयारी शुरू की नहीं है तो कर दीजिए, लग जाइए पूरे जोश जुनून के साथ, पूरे आनंद के साथ, उत्साह के साथ। जो भी मैटर लाना है अब तक ला चुके होंगे। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। हरे कृष्णा, राधे राधे।